भारत ऐसी अनेक भाषाओं की स्थली है जो हमारी संस्कृति और गौरव का प्रतीक है। भाषा के बारे में बात करते हुए मैं एक छोटी सी इंटरेस्टिंग क्लिप आप सबके साथ साझा करना चाहता हूँ।
भवतां सर्वेषां हार्दं हार्दं स्वागतम् अस्ति। एकतामूर्त्याः दक्षिणतः सातपुला पर्वतमाला अस्ति। एकतामूर्त्याः वामतः विन्ध्याचलपर्वतमाला अस्ति। एकतामूर्त्याः नर्मदानदीस्य उपरि भागे वर्तते। अहम् एकतामूर्त्याः कार्यकर्ता अस्ति। सरदार वल्लभभाई पटेलः लोहपुरुषः इति उच्यते।
दरअसल अभी जो आप सुन रहे थे वो स्टेच्यू ऑफ यूनिटी पर एक गाइड Sanskrit में लोगों को सरदार पटेल की दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा के बारे में बता रही है। आपको जानकर खुशी होगी कि केवड़िया में 15 से ज्यादा गाइड धारा प्रवाह Sanskrit में लोगों को गाइड करते हैं। अब मैं आपको एक और आवाज सुनवाता हूं।
कन्दुकप्रक्षेपकः कान्हा ब्रह्मचारी कन्दुकं प्रक्षिप्तवान् तदा तदा शास्त्रार्थ महाविद्यालयस्य दलनायकः अखिलेश पाण्डेयः तीव्रगत्या फलकेन कन्दुकं ताडितं तदा आकाशमार्गेण उड्डीयन् कन्दुकं सीमारेखातः बहिर्गतम् अतः खट् धावनाङ्कः भवान् तेषां कोशे खट् धावनाङ्कः खट् कन्दुको सञ्जातः।
आप भी इसे सुनकर हैरान हो गए होंगे। दरअसल ये Sanskrit में की जा रही क्रिकेट कमेंट्री है। वाराणसी में Sanskrit महाविद्यालयों के बीच एक क्रिकेट टूर्नामेंट होता है। ये महाविद्यालय है शास्त्रार्थ महाविद्यालय, स्वामी वेदांती वेद विद्यापीठ, श्री ब्रह्मवेद विद्यालय और इंटरनेशनल चंद्रमौली चैरिटेबल ट्रस्ट। इस टूर्नामेंट के मैचों के दौरान कमेंट्री Sanskrit में भी की जाती है। अभी मैंने उस कमेंट्री का एक बहुत ही छोटा सा हिस्सा आपको सुनाया। यही नहीं, इस टूर्नामेंट में खिलाड़ी और कमेंटेटर पारंपरिक परिधान में नजर आते हैं। यदि आपको एनर्जी, एक्साइटमेंट, सस्पेंस सब कुछ एक साथ चाहिए तो आपको खेलों की कमेंट्री सब कुछ एक साथ चाहिए तो आपको खेलों की कमेंट्री सुननी चाहिए। टीवी आने से बहुत पहले स्पोर्ट्स कमेंट्री ही वो माध्यम थी जिसके जरिए क्रिकेट और हॉकी जैसे खेलों का रोमांच देश भर के लोग महसूस करते थे। टेनिस और फुटबॉल मैचों की कमेंट्री भी बहुत अच्छी तरह से पेश की जाती है। हमने देखा है कि जिन खेलों में कमेंट्री समृद्ध है, उनका प्रचार प्रसार बहुत तेजी से होता है। हमारे यहाँ भी बहुत से भारतीय खेल हैं, लेकिन उनमें कमेंट्री कल्चर नहीं आया है और इस वजह से वो लुप्त होने की स्थिति में है। मेरे मन में एक विचार है, क्यों न अलगअलग स्पोर्ट्स और विशेषकर भारतीय खेलों की अच्छी कमेंट्री अधिक से अधिक भाषाओं में हो। हमें इसे प्रोत्साहित करने के बारे में जरूर सोचना चाहिए। मैं खेल मंत्रालय और प्राइवेट संस्थान के सहयोगियों से इस बारे में सोचने का आग्रह करूंगा।